राधे राधे एवरीवन, आप सभी को karva chauth व्रत की बहुत बहुत बधाइयाँ। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम देखेंगे कि करवा चौथ व्रत में करवा कैसे फेरते हैं। अगर आप अकेले हैं तो फिर आप पूजा में करवा कैसे फेरेंगे, और अगर आप एक ही करवा रखते हैं तो फिर आप करवा कैसे फेरेंगे। इन सभी विषयों पर आज की वीडियो में आपको जानकारी मिलेगी, तो वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिए। तो देखिए, सबसे पहले तो हम करवा चौथ माता का कैलेंडर लगाकर करवा चौथ माता का पूजन कर लेंगे। पूजन कैसे करना है इसका वीडियो पहले चैनल पर आ चुका है। और देखिए, पूजन में जो मिट्टी का करवा हमने लिया है, जिसमें हमने जल भरा है, उस करवे को हमें नहीं फेरना है। इस करवे से हमें चंद्रमा को अर्घ देना है। तो ये करवा हमें यहाँ से तभी उठाना है जब चंद्रमा उदय होंगे और जब हम चंद्रमा का पूजन करेंगे। तो इससे तो हमें चंद्रमा को अर्घ देना है। इस करवे को हम ऐसे कैसे रहने देंगे। करवा फेरने के लिए अलग से करवे लिए जाते हैं, या तो इस तरह के आप मीठे करवे ले सकते हैं जो बूरा के बने हुए, चीनी के बने हुए करवे आते हैं। इनको देखिए खील पतासे से भर लेते हैं, अनाज से भी भर लेते हैं, ड्राई फ्रूट से भर लेते हैं। ये करवे आप ले सकते हैं, या फिर आप अलग से मिट्टी के करवे ले सकते हैं, उनमें आप अनाज भर लीजिए या खील पताशे भर लीजिए या ड्राई फ्रूट भर लीजिए। जल का भरा हुआ करवा नहीं फेरते हैं, अनाज वगैरह का भरा हुआ करवा फेरते हैं। तो देखिए, आप अगर आपके यहाँ पर दो करवे लिए जाते हैं, किसी किसी के यहाँ पर तो एक करवा लिया जाता है, ये मीठा करवा, किसी किसी के यहाँ पर ये दो करवे लिए जाते हैं। तो अगर आपके यहाँ पर मिट्टी के या चीनी के दो करवे लिए जाते हैं तो फिर आप उन दोनों को आसानी से बदल सकते हैं। एक जो करवा होता है, ये जो एक करवा है, ये करवा चौथ माता का करवा होता है, ये हमें मिनसकर अपनी सासू जी को देना होता है। तो ये करवा तो करवा चौथ माता का है। आप एक करवा और ले लीजिए, वो करवा आपका करवा होगा। तो देखिए, ये एक करवा इस तरह का हम और ले लेंगे। किसी किसी के यहाँ पर ये दो करवे रखे जाते हैं, एक करवा मिनसकर सासू जी को दे देते हैं और दूसरा करवा स्वयं रख लेते हैं। तो अगर दो करवे आपके पास हैं फिर तो कोई दिक्कत है ही नहीं करवा फेरने में। आप देखिए इस तरह से दोनों करवे पकड़ लेंगे। तो देखिए ये करवा हम इस तरह से पकड़ लेंगे और इसके बाद देखिए जो हमारा सीधे हाथ वाला करवा है इसको हम पहले इधर रखेंगे, करवा चौथ माता सुहाग लो, फिर हम कहेंगे करवा चौथ माता सुहाग दो, फिर हम कहेंगे करवा चौथ माता सुहाग लो, करवा चौथ माता सुहाग दो। इस तरह से ये करवे हमें फेरने हैं। आप पांच बार या सात बार ये करवे फेरते हैं। और देखिए जो करवा चौथ माता का करवा था वो फिर हमारी जगह पर आ जाएगा और हमारी हमारा जो करवा था वो करवा चौथ माता के करवे की जगह चला जाएगा। इस तरह से करवे बदल जाएंगे। तो ऐसे करवे फेरे जाते हैं। तो देखिए इसके बाद जो एक करवा आप बायने में दे देंगे और एक करवा आपको अपने पास रखना। तो ये जो करवा है, ये वाला जो कर, ये वाला जो करवा है, ये वाला तो हमें बायने में दे देना है, ये करवा चौथ माता का करवा होता है और ये वाला करवा हमारा करवा होता है। तो ये करवा हम यूज कर लेंगे और वो वाला करवा हम दान में दे देंगे। इसके साथ ही देखिए, अगर आपके यहाँ पर एक ही करवा रखा जाता है तो फिर हम करवा कैसे फेरेंगे। बहुत सी जगह पर सिर्फ एक करवा रखा जाता है, मीठा करवा या तो फिर मिट्टी का करवा। ज्यादातर लोग मीठा करवा लेते हैं क्योंकि ये करवा दान करना होता है और मिट्टी का करवा अगर दान करते हैं ना तो पता नहीं सामने वाले के यूज होगा या नहीं, लेकिन ये मीठा करवा यूज हो जाता है, तो इसलिए ज्यादातर मीठा करवा ही देते हैं। तो देखिए इसको हम कैसे फेरेंगे, माता के हाथ से टच कराते हुए हम इस तरह से इसको फेरेंगे और कहेंगे करवा चौथ माता सुहाग लो, करवा चौथ माता सुहाग दो, करवा चौथ माता सुहाग लो, करवा चौथ माता सुहाग दो। ये कहते हुए इस तरह से हमें पांच बार या सात बार करवा फेरना होता है। उसके बाद हम हाथ जोड़कर करवा चौथ माता से अपने सुहाग की सलामती के लिए प्रार्थना करते हैं। तो देखिए आपकी कंफ्यूजन दूर हो गई होगी। जब दो करवे होते हैं तो एक करवा चौथ माता का करवा होता है, एक हमारा होता है, उनको आपस में हम फेर लेते हैं। और अगर एक ही करवा हमारे पास है तो फिर करवा चौथ माता के हाथ को बार बार स्पर्श करते हुए सात बार हम करवा फेरते हैं करवा चौथ माता से ही। तो इस तरह से हम करवा फेरेंगे। और ये जो मिट्टी का करवा है जिसको हमने जल से भर के रखा है, इसको हमें चंद्रमा को अर्घ देना होता है। तो इस तरह से हम करवा फेरते हैं। अगर आपको करवा फेरने की ये विधि पसंद आई हो, अगर वीडियो आपके लिए थोड़ी बहुत भी यूजफुल हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना और हिंदू धर्म के तीज त्योहारों की जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, राधे राधे।